चलिए हो गया शुरू करते हैं नमस्कार साथी हूं मैं राज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं PBR स्टडी में पर यह बच्चों आपको मालूम है पता है कि कक्षा नहों की अंसी आरेटी गडित में एक्सरसाइज 1.5 आज हम लोग पढ़ेंगे 1.3 इसकी पिछली कलास जो चली थी फ्राइडे को उसमें खतम हो गया था सटड़े को आप लोगों का लाइफ टेस्ट हुआ था यूट्यूब पर जिसमें लगबग 200 बच्चों ने भाग लिया था और एक बात और बता दें कि आपकी 15 जुलाई सुबह 7 बज़े से साइंस की कलास सुरू हो रही स अभी बच्चे जरूर आना ठीक है बच्चों और इक्सरसाइज 1.4 में जो आवर्धन वाला है वो चैप्टर अगर यहां पर हम करवाएंगे तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा उसके लिए पटरी परकार से हमें दिखाना होगा कापी पैन में आपको दिखा देंगे उ इसलिए 1.4 चैप्टर हम यहां पर नहीं पढ़ा रहे हैं 1.5 चैप्टर है वहां से हम सुरू कर रहे हैं ठीक है मेरी बात समझ गए 1.4 में केवल दो कुश्चन है बस दो से ज़्यादा नहीं है तो बच्चों बताना है कि यह रेफनल नंबर है या नहीं है आप जड़ा सो पढ़ाया था तो आपको बताया था कि वो नंबर पी अपान क्यू के रूप का होगी जो वही रेफनल नंबर होगी ऐसा नहीं कि अगर किसी में अंडर रूट लगा है तो वो रेफनल नहीं होगी बच्चा वो भी रेफनल नंबर होगी रूट लगा है तब भी लेकिन उस का वर्गमूल अगर पूरा-पूरा निकल जाए तब नहीं तो नहीं होगी तो बच्चों इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं इसलिए यह क्या है एरेफनल है आप इसे कह सकते हो हिंदी में आपर्मिय संख्या क्या कहोगे आपर्मिय संख्या इसमें कुछ बताना नहीं क्यों तो मैं बताया ही हूँ कि अपर्मिय कैसा होता पर्मिय कैसे होता तुम्हें सब कुछ मालूम है अब अगर पीछे की छे कलास जो हो चुकी यह नहीं देखे हो तो देखो प्लेलिस्ट बनी है आप प्लेलिस्ट में जा करके उसको देख लेना ठीक है या फिर चैनल पर जाओ व वो कुछ ऐसा है 3 प्लस अंडरोत 23 और माइनस का अंडरोत 23 यह इतना है और इसको क्या करने को बोल रहा है वह भी समझो तुम के यह यह इतना है और माइनस का अंडर रूट 23 इसमें देखो जब कोश्टा खुलेगा तो यह कट जाएगा या घट जाएगा जो भी तुम समझो फाइनल में तीन आएगा न तो यह परमिये संख्याएगा क्या आएगा बच्चो यह परमिये संख्याएगा अगर उपर हम देखें तो यह तो अपरमिये था उपर question जो दिख रहा था वो तो इरेफनल नंबर के रूप में दिख रहा था लेकिन अगर उसे simplify किया जा सकता है तो वो हम करते हैं तब डिसाइड करते हैं कि यह परमिये है या नहीं है परीतिव इसकर्मा आपका कमेंट आ रहा है ठीक है आपका कमेंट आ रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है किराग पटिदार ठीक है आपका कमेंट आ रहा है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड बेरी थोड़ा से रुक जाओ देखो ये कॉल भी करते रहते हैं इसी में अभी अभी कुछ बच्चे ज्वाइन भी कर रहे हैं एप्लिकेशन वाली कलास वह भी डंडा कर रहे हैं इसी में हिमानसु बर्मा रभी राज बिट्टु कुमार चलो ठीक है तो ये क्या हो गया पर्मिय अपर्मिय दो हो गये अब इसका बच्चों जो तीसरा पार्ट है वो क्या कहता है वो भी देख लो यहीं पर इसमें का थर्ड पार्ट है इसको तुम बताओगे सभी चलो ये बहुत आ नहीं आर लिखो बच्चा आर मिन्स रेशनल अगर ए रेशनल है मंतलब अपर्मिय है तो आई लिखो बताओ आर होगा कि आई होगा दुर्गेश चहार मनु राजपूत समीक्छा बिजय संकर प्रियंका मोहित मिस्रा सुमित प्रांजल अंसिका आजाद अली मिस्टर परफेक्ट वावाई नाम तो बड़ा सुन्दर है तुमारा रूची ये को सब आर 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 बोल रहे है यार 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 मतलब सही बोल रहे ह हाँ ठीक है बहुत अच्छे बिच्चे बेरी गोड बेरी गोड बेरी गोड एकदम धुआ धुआ कर दे रहे हो तुम लोग टाप करने से तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा कोई तूफान नहीं रोक सकता है चलो यह ऐसे दिखने में तो इसका थोबडा जो है इरेफनल दिख रहा है लेकिन अभी इस वह हम काटे छाटेंगे ना सफाई करेंगे खूंद खूंद के ना तो यह रेफनल बन जाएगा वैसे जैसे कोई आदमी चोर है और एक बार वह चोरी किया और उसके बाद उसकी अच्छे से सेवा हुई खुदाई हुई तो वह सुधर जाए तो उसको क्या बोलेंगे बदलाव हो गया ना उसमें तो वैसे इसमें क्या है अभी यह क्या है ए रेफनल है लेकिन इसकी हम खूंदाई तोड़ाई करेंगे तो यह दोनों कट वर जाएंगे आपस में दो बचेदा जो की क्या है रेफनल नंबर है तो समझ रहे हो ना यह जैसे है यह रेफनल नहीं है बच्चा यह तो इस नल है लेकिन जब हल होगा यह कंपलीट सिंपलिफाई होगा तो तू आएगा और जो टू है वो क्या है वह रेफनल नंबर मजह आरी ना देखो सोना नहीं कोई सो गैंना सब्सक्राइब होगा यह आगीश्चत पढ़ाते पीछी आराम से मस्त ऑपूल नहीं सो नहीं पढ़ना रहता था तू इस लिए सो नहीं है राज त्रिवेदी बच्चा कलास का टाइम है कब जानते हो अरे अभी जब चल रही है मतलब साम को साथ से रात के आठ के बीच में साम को साथ से रात के आठ के बीच में कलास का टाइम है तो ये आपका हो गया, आप समझ गए, अभी इसमें कोई और भी बचा है क्या, बताओ जल्दी से फट फट, तीन पार्ट तो हो गया, अच्छा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों की किताब में ये कुश्चन मिल रहा है, अगर आपकी किताब में ये कुश्चन मिल डबल ए लिख के कमेंट करो, एफार एपल, दो बार ए ए लिख के कमेंट करो, डबल ए के साथ में, मिल रहा है क्या किताब, किताब में मिल रहा है ना कुश्चन, देखो बच्चा, बहुत से बच्चों का कुश्चन होता है, मेरी किताब में ने मिल रहा है, गुरू जी मु रहा हो ना जैशे तुम को दिया जाए एक आम हां अब तुम आम खा लो अब उसके बाद फिर तुम्हाम का स्राच बता हो गया ना मालूम हो गया ना आम का तुम देख के जाने भी कैसे होता है किट्का बड़ा होता है क्या साइस होती उसमें Glück मिलता है उसके बाद तुम्हें चाहे जो आम दिया जाए लंगड़ा चौसादा सहरी पीला खर्रा करिसा भी तुम जान जाओगे आमी यह न समझ रहो ना तो वैसे तुम किवाल समझ जाओ बस एक एक बार समझ जाओ उसके बाद फिर किसी भी तरह का कुश्चन आएगा सब क किताब की पीछे मत पड़ो हमारे तो किताब में में नहीं है मैं जिनदगी भर करते रहोगे कुछ नहीं होने वाखा सिर्फ सीख चाओ बस क्ता देखिजिए बस है क्ता के कुछ होती है कान होता है और समझ रहे हो ऐसे कैसे होता है उसके बाद फिर तुम कुछी भी प्रकार का कुत्ता देख जाओ फलाने का पडोसी का गाउं में जंगली सर जान जाओगे हाँ यह कुत्ता ही है लेकिन तुम कौन नहीं हम तो फलाने वाला देखेंगे वएसे ही होता है तो फिर ज़ो आगे बढ़ें आप समझे गए न हम जो बोलने चाहते थे चलो बच्चा यह बता इसका जो चौत्फा पार्ट है वपन अपार अंडरूट दो यह रेशनल है कि एरेशनल है यह रेफनल है कि एरेफनल है बच्चा मैंने तुम्हें बताया था कि जो नंबर P.E.P.N.Q के फार्म का होता है वो क्या होता रेफनल होता है आप कहो गरूजी यह P.E.P.N.Q का फार्म कौन सी नहीं कहानी है देखो, ये मैं बहुत अच्छे से बताया हूं अगर तुम पढ़े हो तब यह जो number दिया है न, इसको तुम्हें बताना है अगर मैं इसके नीचे एक ठी और लिख दूँ, ये भी इसको भी तुम्हें बताना है देखो यहाँ पे समझो यहाँ पे समझो बच्चा अगर इसको तुम सलूसन करो, आगे हल करो, कुछ भी करो तो इसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला है, क्योंकि यह क्या है, ही करना है ही करना जानते हो, जिसे बैसारम बोलते हैं, काओं में सुने हो कि नहीं जो कोई बहुत गंदा काम करता हो गलत काम करता हो उसे बार-बार रोका जाए बार-बार समझाया जाए घरवाले कहता है यह बे सारा माई ही करना है इस पर कोई फरक नहीं पढ़ने वाला चाहा है जो करो तो वैसे ये क्या है ये ही करना है भाईया इसको कुछ भी करो ये उतना ही आएगा इसका वर्गमूल करोगे जो भी चिन्न लगा है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा ये फाइनल में उतना ही आएगा तो ये डजनाट इक्वल पी अपान क्यूब ये सुधरने वाला नहीं है कहता कि हम नहीं सुधरेंगे और ये ये कहता नहीं है बहुत सीधा साधा है सुधर सा हमारा जब वर्गमूल करोगे तो हम दो हो जाएंगे इस तरह से ये सुधर जाता है तो ये पी अपान क्यूब के एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, दसमलों में आएगी, इसलिए वो क्या है, रिफिनल नंबर नहीं है, समझ रहे हो, दूसरे सब्दों में बात करें, आप लोगों ने देखा होगा, जब होली आता है, तो लोग बच्चे मुखोटा लगा-लगा के रंग खेलते हैं, मानन हो ना, तो बस वैसे ये क्या है, ये भी एक परकार से क्या, इनके उपर टोपी लगी है, ये अंडरूट मतलब क्या है, टोपी है, मुखोटा लगा है, इनका मुखोटा निकालोगे तो क्या आएगा, ये दो आएगा, लेकिन भाया, इनका मुखोटा ना, बेल्डिंग करा लिया गैलो हेगा वो निकलने माला है यह नहीं वो निकले गई नहीं तो क्या होगा वह ही रहेगा समझ गये न देखो कुल मिला के आप यहां से मतलब समझो अगर समझ जाओगे न एक बार बच्चा एक बार तुम समझ गये न उसके बाद फिर तुम्हें कोई रोक नहीं सकत चलो, यह हो गया, एक्ठी और बचा है, बड़ाई खतरनाक है, एमें एक्ठी है, इद्दुई पाई, सभी बच्चे ये बताओ, ये क्या है, ये परमिय है कि अपरमिय है, रिश्टर बिनीत सिंग, पढ़ाई कर लो बच्चा, पढ़ाई कर लो तुम्हारा साधी भी आभी हो एक्ठी और जुड़ा है, तुम्हें मालूम है, अगर कोई लड़का एक बहुत ही गंदा टाइप का हो, बर्बाद टाइप का हो, और एक्ठी बहुत ही सुन्दर आ जाए, मतलब अच्छा सीधा साधा, तो तुम्हें पता है कि जो सीधा साधा है, वो सुधरेगा, मतलब उसको सुधार लेगा, ऐसा बहुत कम चांस है, जो बिगड़ा हुआ है न, वो जो सुधारा हुआ है उसको भी बिगड़ देगा, लेकिन बिगड़ा हुआ सुधार न, मुस्किल है, बहुत मुस्किल है, तो उसी तरह से यहां पर है, जैको इसमें दो लोग है, एक तो रेफ तो फाइनल में जो बनेगा न वो ए रेफनल नंबर बनेगा बच्चा ये क्या है आपर मिये है क्यों क्यों आपर मिये है क्योंकि इसका दो जो दो है इसका गुड़ा पाई में है पाई क्या आपर मिये संख्या है तो फाइनल में आपर मिये होगा की नहीं तुम लोग तो पर बेरी गुड बेरी गुड बच्चे बेरी गुड इरेफिनल नंबर होगा पूरा कंफरम है यही हमारे पास में हां चलो तो आपका यह खतम हो गया दीपक बच्चा ठीक है तुम्हारा कमेंट आ रहा है अब तुम ठीक हो अच्छा हो चलो सही हो तो यह आपका हो गया पहला question खतम हो गया बोलो पकवान की जए exercise 1.5 का पहला question का पांचों पार्ट खतम हो गया एक बाद बताओ किसको किसको समझ में आया बोलो यास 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 समझ में आया ना इसी दम पे तुरंत जितने भी गदहे शेयर नहीं करें कलास को तुरंत सेयर करके आओ जल्दी से गदहे नहीं बोल रहा है वो त्यार से बोलता हूं क्योंकि आप लोग ना मरे बहु करिए ठीक है कि हाट वजे कॉल करिए मैसिज करिए तो भाई देखो कलास के टाइम पे आप लोग फोन ना किया करो क्योंकि फोन अक्सर हमी लिये रहते हैं क्योंकि आप लोगों कि सिकायत आती है कि हमसे बात नहीं करते हो बढ़के चोधरी बन गयो तो हम अपने दोस्तों से बोलते हैं कि भाई देखो फोन हमी को दे दिया करो पढ़ाते टाइम में जिससे बच्चों को थोड़ा सा खुसी मिले हम चाहते हैं कि आप लोग खुस रहो मतलब संतुष्ट रहो पूरी तरह से इतने भी बच्चे हैं सभी फटा-फट कलास को लाइक करें भाया तुरंत देर ना करें आकास कुमार तब ही बच्चे तुरंत कलास को सेर करो फटा-फट और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना बही सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होता रेड कलर में जो लिखा होता है कुछ बच्चे गाओं के जो हैं जो कम समझदार हैं वो सोचते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे तो गुरुजी हमारे घर पैसा मांगने आ जाएंगे टक्टल लेके ट्रालिम भरने नहीं पैसा मांगने नहीं आएंगे तुमारे घर सब्सक्राइब कर लो कोई पैसा नहीं पढ़ता है कोई पैसा नहीं लागेगा फिर ही है ठीक है रेड कल निमनलिकित बेंजकों में से परतेक बेंजक को सरल कीजिए जो बच्चे NCRT किताब लिए हैं परस्नावली 1.5 एकसरसाइज 1.5 कोईशन नमबर सीकेंड देखें ठीक है मैं जो पढ़ रहा हूं सुन लो नहीं किताब लिए हो तो लिख लो कापी में बस निमनलिकित बेंजको में से परतेक को परतेक बेंजक को सरल कीजिए चलो देखो समझो तो बच्चा जो पहला बेंजक है बाबू वो का है 3 प्लस अंडरूट 3 दूसर का जो बेंजक है इसकी बेंजकिया जो है वो का है वो कह रही कि 2 प्लस अंडरूट 2 इनको सरल करेंगे तो क्या कर सकते हैं कि कोई उपाए है इसमें सरल करने का मिरिश्टर निकूल प्रियंक का आरा समझ में कुछ लोग तो इतने अच्छे हो थे हैं कि वह एक दूसरे का नाम एक के में जोड़ के नहीं मुझे यादी नहीं आ राज तुम लोग बताना चलो इसको क्या करेंगे अपस में मल्टीपल करेंगे भई या गुड़ा करेंगे तो गुड़ा कर लो तीन का गुड़ा पहले इन दोनों में करो फिर रूड तीन का गुड़ा इन दोनों में करो कोई इनका उत्तर बताए, फटा फट चलो, जल्दी करो बच्चे, चलो चलो बही, अन्स यादो, ठीक है बच्चे, बेरी गुड, बेरी गुड, इस्क्रीन साट ले लो, कुश्चन का, अगर आपको नहीं दिखरा के लियर, तो अगर दिखरा है, तो फिर आंक बंद करके दे खो, नहीं दिखरा है, तो ले लो, इस्क्रीन साट चलो, देखो मैं बताता हूँ, रूपेस दास, बेटा पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो मिश्टर रूपेस, तो तीन का गुड़ा करोगे भाईया, दो में बाबू, तो छे आएगा, बीच में पलस है, तो पल हाँ, इनका एह में करोगे तो अंडर उठ्चे हो जाएंगे, अब क्या इसमें कुछ जुड़े घटेगा, हाँ, भाई, इसमें कुछ जुड़े घटेगा, का, बताओ कुछ होगा का, इसमें कोई उपाए, आकास कुमार एंड बरदर, बच्चा क्या कह रहे हो भाई, क्या ले रहे हो, क्या दे रहे हो, पड़ लो तो अच्छी बात है नहीं, तो लेते देते ही रहोगे, कुछ होगा का है इमें भाई, इमें कुछ ना होगा, बच्चा, इसके आगे कुछ होना संभव ही नहीं है, स में कोई चिन नहीं मिलेगा तो ऐसा नहीं है कि वहां पर कोई चिन है नहीं कि तनी देवल आपका नाम देख के मुझे कुछ और र्याद आ रहा था आप समझ रहे हो ना चलो ठीक है वो तो सनी देवल निकले तुम ठीक है चलो हो गया अगला देखो इसका सिकेंड पार्ट पार्ट प्लस अंडर रूट तीन फ्लस अंडर रूट थी और थ्री माइनस अंडर रूट थ्री तेखो भाईया इनको हल करना है कितना आएगा जरा सोचो जल्दी से सभी बच्चे बताओ दीक्षा सर्मा कि यह बच्चा सुनो कि मर जाता तू पहले काय को दिमाग कर दिया कि एक मिनट रुख जब यह डिस्चार्ज हो गया चिल्ला रहा है इसको भी थोड़ा से ठंडा करना पड़ेगा कि इसका जो है लो हो जाता है चाता देव नहीं चलता इस बैचार बहुत लोड बढ़ता है मन और नघरी आता है इतना कुछ लाके जोड़ दिया है बैटणी भी नहीं चार्ज कर रहा है चलो बताने वाले क्या थे बहुत ही अच्छे से लेकिन यह लेपटाप डिश्चार्ज हो गया तो 15 जुलाई से सुबह साथ बज़े साइंस की कलास होने वाली है बड़ी मज़दार कलास होगी साइंस की पूरा प्रेक्टिकल ही बताएंगे आपको अपने गाउं दियात में तुम प्रेक्टिकल करना हम यहां पर पढ़ाएंगे ठीक है साइंस में प्रेक्टिकल होता जानते हो ना चलो तो यहां पर समझो कुष्टन लिख लिए सभी फटा फट देखो जैसे मैं लिखूं ऐसे लिख लिया करो मैं अपना वीडियो खुद देखता रहता हूं इसमे इसी वजह से ना क्या होता है न जैसना जब कुछ गढ़बढ होता तौर मैं बताता हूं कि कुछ जबढबर हो रहые हैए यह मैं खुद वीडियो देखता रहता हूं मोबाईल में क्योंकि वीडियो ऐसे कैसे रहा है कि यह नहीं रूपद पड़ता है कि अब देखो समझो में बताता हूं आपको इधर साइड हाँ जी अभी कलास चल रही बताइए अभी जो भी जानना आप दिन में कॉल करिए ठीक है दस बज़े से चार बज़े की बीच सब बताया जाएगा नहीं तो आप मैसेज करिए टेक्स मैसेज हैं डंडा करके रखा है सारी इंक्वाइरी इनको राते में सूझती है और आज मैं यही मोबाइल लिया हूं जिसमें कलास का फोन आता है तो मैं यह मोबाइल कभी नहीं लेता हूं मैं वही अपनी लिए रहता हूं छोटी सी टूटी- मैं नाम से परिशान हूं किसी का नाम मोहित की जगा वह तो ही पंकज की जगा रंकज अब बिनोध की जगा एक नया ट्रेंड आ गया सिनोध चलो तो बच्चा यह ए प्लस भी ए माइनस भी यह सूत्र तो तुम पढ़े थे अपने बच्पन में आप तो जवानी में आ गए लिए पश्पन में पड़े थे ना पड़े थे आगे जगा है कि टरेर लिख देता हूं अं अ की की जगाः पर बच्चा तीन रखोगे और बी की जगाः पर रूट की रखोगे तो भाईया हो बाबू हो ये 9 होता है ये अंडरूट 9 होगा 9 का वर्गमूल 3 आएगा फाइनल में 6 आएगा कितना आएगा 6 कितना आएगा 6 लिख लो फटाफट लिख लो फटाफट छापलो तुम देर ना करो चलो किती को कोई कंफ्यूजन है तो बता दो आजल कलास का टाइम है साम को 7 बजे से रात के 8 बजे के बीच में अगर पढ़ना चाहती हो तब कुमरम सेर्दिया अभी बच्चों को मालूम है कलास का टाइम साम को 7 बजे से रात के 8 बजे के बीच अब कब बंद हो जाए मेरा खोपड़ी जब सनक जाए तब बंद हो जाए कोई निश्चित नहीं है लेकिन फिर भी आठ साथ पैतालिस के बाद है बंद होता है छापो छापो फट फटफट छापो इसको ऐसे विकर सकते हो मैं ने समझाने के लिए ऐसे बताया है भी कोई दिक्त नहीं है सब बाकिे बहुत अच्छा नहीं लगाया हूँ पता नहीं कहां से कुछ हैसे पैदा हो जाते है ना कि जो मुझे बहुत परिसान करते हैं मुझे मन करता है कि इनको मैं क्या करूँ इनको मैं कितना भी बता दूँ कि बच्चा रात में फोन ना किया करो थे बच्चा कहेंगे नहीं मैं राती में करूँगा तुम क्या करोगे मेरा इनके मन में यही इसको आप लोग कर लोगे पहले बताओ कितने लोग कर लेंगे बहुत आसान है ना कर लोगे ना बहिया कर लोगे ना बताओ कर लोगे सभी सभी बच्चे कर लोगे ना चलो यार इसको बला कर रहा हूँ पिर rhyme करते हैं कि इतना राव भी बोलो फिर फॉन करेंगे फिर बीडियो काल करेंगे नई दिल भरेगा रिट्ट आइडियो वाला फॉन करेंगे deux करते ही रहेंगे इनके माब इनको मोबाइल देंगे लो बेटा लो मुझे तो परिसाने करें जो बचा उसको भी कर दो कि अचलो कि सबीकर लोगे ना इसको कर लेना मैं नहीं बताओंगा देखो क्या करना है मैं थोड़ा सा हिंड से बता देता हूं ए प्लस बी इसी सूतर में खोलना बस मान रख देना आ जायेगा और हाँ कोई बहुत अच्छा मान नहीं आएगा मतलब कि 20, 25, 30, 50 ऐसे कुछ आएगा नहीं जो मान आएगा अंडरूट में ही आएगा अंडरूट में ही मान आएगा इसको कर लेना तो बच्चों ऐसे इसमें का एक और भी है अगला पार्ट उसको भी तुम कर लोगे अंडरूट पांच माइनस अंडरूट दो अच्छा इमानदारी से बताओ इसका कितने लोग नहीं कर पाएंगे भाई कितने लोग नहीं कर पाएंगे थोड़ा सा रुको मैं हटता हूँ चलो देखो अगर आप इसके पीछे की 6 कलास नहीं देखे हो ना तो इस कलास का डिस्क्रेप्शन देखना उसमें आपको लिंक मिल सकती है उसमें से आप कर सकते हो उसमें आपको तरीका समझाया गया है मतलब जो पीछे कलासे हैं अगर उन्हें पढ़ लोगे तो नहीं तो आप चैनल पे जाओ महाँ पे वीडियो मिल जाएंगे तो बच्चों इसका आधा पार्ट ये था ये पूरा कुश्चन है देखो इसमें भी हिंड से बता देता हूँ ए माइनस भी और ए प्लस भी अभी अभी जैसे मैंने उपर किया वैसे इसमें भी मान रखोगे ये भी हो जाएगा ठीक है भई ये चलो इसको भी कर लेना अगला एक थी बड़ा खतरनाक सवाल है भई किताब लियो ना तो बच्चों अगला कुष्चन है आपका एकसरसाइज 1.5 कलाफ 9th NCRT का कुष्चन नंबर 3 क्या कहता है ज़्या ध्यान से देखो सबी बच्चे मैं नहीं कर पाऊंगा अक्सिता ठाकुर तुम्हारा तो मुझे गल्स का नाम लग रहा है तुम कहीरो कि मैं नहीं कर पाऊंगा कर लोगे भाई इनननहीं आएगा तो बताना चलो अच्छा बताई देता हUNG चलो चलो ठीक है बताई देता हUNG तुम लोग बड़े इतіш सुंदर बच्चे ओ क्यूट क्यूट से अच्छे अच्छे से अच्छे बच्चे पढ़ते नहीं ना मुसीवत तो यह उनको लतिया ना पढ़ता है तब पढ़ते हूं चलो बता देता हूं देखो चलो सब बता देता हूं तुम चापो बस हाथ पैर फिला के वैठो चापो कि जलो फिर कौनों गरहाई दूसरी कमेंट बंद हो जाता है इसके फोन करने लगता है तो थोड़ा सा रुक जा यार क्या करूं इनका इनका कोई उपाई नहीं है इनका कोई उपाई नहीं है करतरा बेटा करतरा तू चलो देखो इधर समझो यह बच्चा फर्मूला होता है लिख लो इसमें से अधिकांस को यह सुत्रवय नहीं याद होगा मुझे पता है इसको लिखो जहां जहां पर ए है वहां अंडर रूट पांच रखो अब इसको ब्रेकट ना लगाओ भी है जहां जहां पर V है अंडर रूट 2 रखो यह स्क्वाइर ठीक है तो बच्चा A का स्क्वाइर मतलब की रूट 5 का स्क्वाइर प्लस B का स्क्वाइर मतलब रूट 2 का स्क्वाइर प्लस 2AB A का मतलब रूट 5 और B का मतलब रूट 2 फाइनल में आपका हो जायएगा बच्चा ये अंडरूट पचीस जेको मैं पूरा लिखूंगा डीटीयल में और ये आपका हो जायगा अंडरूट चार अरीं तोँ इंटू अंडरूट दस पर यह जाएगा यह 5 हो जाय Quebec और यह दो अंडर रूट दस तो फाइनल में आपका सेवन प्लस टू अंडर रूट दस यह उत्तर आएगा बोलो इतना आ रहा है कि नहीं सबी बच्चे बताओ इतना आ रहा है कि रोथे का तीन आएगा सीवन कुछ वाहा बता रहें ठीक है बहुत अच्छे हो तुम तो एकदम सुन्दर सुन्दर बच्चे हो चलो चलो बच्चा शाप लो फटा फट अच्छा इसमें से कितने नए बच्चे हैं जो चैनल नहीं सब्सक्राइब करें यहां देखो चैनल सब्सक्राइब कर लो बेटा तो तुम्हारा कमेंट भी आने लगेगा बहुत से बच्चे च्छटपड़ा रहें तडब रहें उनका क कमेंटी नहीं आ रहा है यह लोग बढ़का पैसा जमा करें का जो पढ़ रहें यह सब फरी पढ़ रहें तुम भी पढ़ सकते हो बस क्या करो चैनल सब्सक्राइब कर लो बस चार्ज में लगा देता हूं कैमरा डिस्चार्ज हो गया है थोड़ा सा भाई कहां गया लगा है त चार्ज होगा अभी है ठीक है चलें आगे कलास का टाइम हर दिन साम को साथ बजे से याद रखना साम को साथ बजे चलो इसको मिटा दीए ना लिख लिया करो जब मैं हटता हूं इधर उधर पोलता हूं बढ़ बढ़ाता हूं यह नहीं कि अभी मैं तुम्हारी आरती उता करूंगा बेटा उतार लो उतार लो बबू उतार लो ऐसे मैं नहीं करूंगा मैं मिटा दूंगा फिर तुम्हाइसे लखते रजाओगे इसे तमासा देखोंगे कड़ा हूई कि यह तो यह आपका हो गया तो बच्चों इसमें जो एक ठी और बच रहा था उसको मैं नहीं बताऊंगा कभी नहीं बताऊंगा क्योंकि जैसे दूसरा था वैसे इसका चौथा पार्ट है अब तुम अगर उसको भी नहीं कर पाते हो तो मत पढ़ना पढ़ाईए चोड़ दो तुम हां इतने बड़े खच्चर हो अगर तो क्यूं पाल तू पढ़ रहे हो हां छोड़ का कुईस्टिन नंबर 3 है अब हम इसके बारे में बात करेंगे आप सभी किताब लिये हो तो पहले कुईस्टिन पढ़ो जलो कि पढ़ो जो जो बच्चा किताब लिया है देखो मैं कुजिशन पढ़ता हूँ ध्यान से देखो इतने बच्चे NCRT बुक लिए हैं मतलब में NCRT उनके में एक दम अच्छे से मिल रहा होगा जिसके में नहीं मिल रहा हो भी सबर करें समझें उसके भी काम का है उसके भी किताब में है आगे पीछे हैं बस समझो कहना कि आपको याद होगा कि पाई एक वृत्त की परिधी और उसके ब्यास के अनुपात से परिभासित किया जाता है मतलब ये कह रहा है कि आपको तो याद होगा कि पाई को वृत्त की परिधी और उसके अनुपात से परिभासित किया जाता है इनका ये कहने का मतलब है, कि πाई एक्वल होता है, परिधी बटा अनुपात, ठीक है, आब तुम्हें यहां पर समझो, यहां पर परिधी को यह c माल ले रहे हैं, अनुपात को डी माल ले रहे हैं, ठीक है, आगे समझो, कहानी क्या कहती है, exercise 1.5, question number 3, रक्षा नौकी, NCRT, maths बुक में देखो question मैं पढ़ रहा हूँ, सुनो और मिलाओ, समझो कह रहा है कि यहां इस तथे का अंतर विरोध करता हुआ परतीत होता है कि पाई एक अपर्मिय संख्या है मतलब कि यह इसका पालन नहीं कर रहा है कि पाई एक पर्मिय संख्या है जो यह कथन दिख रहा है, पी अपान क्यू के रूप में दिख रहा है तो इसके हिसाब से तो पाई एक पर्मिय संख्या हो जाएगी यह कह रहा है कि भाई अगर पाई बराबर इस तरह से होता है तब तो यह पाई एक पर्मिय संख्या है एक अपरमिय संख्या है आप इसका निवारन कैसे करेंगी वसे जहां तक उमीद है ये कुश्चन एक्जाम में नहीं आएगा क्योंकि ये बड़ा बवाली कुश्चन है ऐसा बवाली कुश्चन कोई टीचर नहीं देगा आप लोगों को लेकिन हमारा फर्ज है आपको बताना और आपका फर्ज है पढ़ना और टीचर दे या ना दे उसकी इच्छा चलो समझो इसमें कुछ जादा करना है नहीं तो देखो बच्चों हम सब को पता है कि वो संख्या जो पी अपान क्योंके फार्म की होती है वो परमिय होती है नहीं रेफनल होती है लेकिन जो संख्या पी अपान क्योंके फार्म की नहीं होती हो बच्चा देखो जब तुमको मैं सुरू में बताया था कि भईया हर एक घौड़ा पर बैटने वाला आदमी दुलाहानी ही बन जाता है कुछ लोग इटड होते हैं खचर पर वोग गोड़ बैट जाते हैं तो दुलानी होते हैं समझो यहां से तो जितनी भी संख्या अंडरूट में लगी रहेगी वो सबी जरूरी नहीं कि पर्मिय होगी ये भी तो अपर्मिय मैं कुछ उल्टा बोला फिर से सुनुए जितनी संख्या विन्न के रूप में होगी यानि पिया पानक्यू के फाम की होगी वो जरूरी नहीं कि वो पर्मिये ही हो वो पर्मिये भी हो सकती है जैसे यह देख लो में क्या है देखो अब लिखोगे पहले इसे कहने से समझ में नहीं आएगा पहले लिखो आप पहानी लिखो अगर चो Neben Sandy अब फारपरी यह वह पांडी हैं तो हम कह सकते हैं तो हम कह सकते हैं तो हम कह and d इस परकार है ऐसे ही कुछ होगा यार मैंने तो इसको समझा था हाँ c और d इस परकार है अगर c अपांड d का मान निकालेंगे तो terminating decimal आना चाहिए मतलब समझ रहे हो ना अगर हम कहें कि c और d क्या है परमिय संख्या है तो हम कह सकते हैं कि c और d परमिय संख्या है इस परकार अगर c अपांड d का मान निकालें तो फिर terminating decimal इक्सपेंसर आना चाहिए मतलब समझ रहे हो तब अगर हम c अपांड d का मान निकालें तब जो इसका मान आएगा वह एक सांथ दसमलों परसार होना चाहिए लेकिन वास्तों में तुम सोचो कि अगर c अपांड d को हल करोगे तो क्या कोई पूर्ण संख्या ले आओगे क्या बताओ कोई बताए एनिवन कोई बताए कि अगर c अपांड d को हल करोगे तो क्या पांच आजाएगा पचीस आजाएगा बैयालिस आजाएगा सो आजाएगा पांच सो आजाएगा ऐसा कुछ आएगा बोलो पूर्ण संख्या का मतलब तही हुआ ना बच्चा जीरो आजाएगा इसको हल करो कि क्या अठाइस आजाएगा क्या नहीं आएगा आता हम कह सकते हैं कि पाई एक्वल सी अपांडी एक अपरमिय संख्या होगी तो बच्चों यह कोईश्चन एक्जाम में आने की कोई उमीद नहीं है क्योंकि यह बड़ा जंजटी कोईश्चन है सिधा फीधा हल करने वाला है नहीं तो ऐसा कोईश्चन जो है वह एक्जाम मे पटक पटक के और अगर नहीं आएगा तो मैं कल बताऊंगा समझ रहे हो ना एक बात सुन लो बच्चों अभी कलास नाइंथ में पढ़ रहे हो ना इस खुशी में बिल्कुल ना रहना कि यह कुरोना जादा पास करवा देंगे बीना परिक्षा के बच्चा जो तुम पीन पास कोई है कुई है उसको कितनी आऊशानी से नहीं मिल रही है ना जबकि वह अच्छे से बढ़ा था है एक्जाम भी दिया था सारा करम किया था तब और नहीं रही है तुम यह सोचो कि अगर तुम बिना पढ़े पास हो जाओगे ना आंध्या-न्त में तुमको सरकार पा तो सब लोग जाएंगे रोज रैलिम जाके बिंड बनाएंगे इसलिए क्या करो साही साही का पढ़ो ही मांदारी से हमारा देश का जो सिस्टम है न वो चाहता है कि तुम बेवकूब का बेवकूब बने रहो कि पढ़ लिख लोगे तो सिच्छा स्वास्त पर बात करोगे ना पढ़ो ऐसे बने रहो तुमको पास भी कर देंगे तुमको डिगरी भी मिल जाएगी लेकिन तुमको नौकरी नहीं मिलेगी नौकरी नहीं मिलेगी याद रखना इसलिए अच्छे इसे पढ़ लो समझ रहो ना अच्छे से पढ़ लो तभी कुछ होने समझ रहो ना साम को चलेगी कितना बज़े से साम को नहीं 15 जुलाई सुबा साथ बज़े तो बच्चों आज का टाइम है मुझे लगता है पूरा हो गया है खतम हो गया है तो आज का कलास हम यहीं पर बंद करें थोड़ा सा अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो आप बताओ आप लोगों का अगर कोई सवाल है तो बताओ चलो फटा फट बताओ कोई सवाल है किसी का तो बताओ कोई सवाल है कलास के बारे में तो बोलो नहीं सवाल है तो मत बोलो चलें फिर कलास का टाइम साम को साथ बजे से रात आठ बजे के बीच में होता है आप डेली जुड़ो यूटूब पे और बिल्कुल फ्री पढ़ो यहां पे कभी भी एक रूपया नहीं लगने माला सब फ्री पढ़ाया जाएगा लेकिन तुम्हें काम करना होगा कलास को ला यहां अधने, हजारं जोरू को सव्थान है जोरूंस करें नहीं जानते होतों आप यूटूब पर वीडियू सर्च करते हो तुम सब चाहिए